गाइज जैसा मैंने बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में मैं DTE DTE के बारे में फुली की टेल में बताऊंगा आज मैं उसी के लिए आया हूँ DTE, DTE is simply the full form of DTE is drive test engineer DTE, generally DTE का काम रहता है DTE का काम रहता है drive करते हुए testing करना इसलिए बूला गया है drive test engineer क्योंकि ये जो होता है किसी भी site के जैसे कोई namely कर दिया जाए कि 1800 बेंग पे ये site का drive test करना है जैसे site id मालो की क्या कोई सावी ले लो जैसे पठान कोट PNKT 008 ये site id आता है तो drive test का simply meaning होता है कि इस site की range check करना है कि कितनी दूर तक इसकी range जा रहा है और साथ में कितना signal strength आता है इच पॉइंट रहा है क्योंकि हम सिंप्री जानते हैं कि frequency distance के अनुसार घरती है या बढ़ती है तो इसलिए हम देखते हैं कि हर पॉइंट पर इसलिए जब वह signal के check करते हैं तो वह जो हमारा log file बनता है उसको मैं upload करता हूं उसके बाद वह uploading बताता है कि इस site पर issue है या नहीं है जैसे मालो कि मैं यह site लगा दिया यहां पर एक site है यो भी हो जी हो कि अब कोई बंदा यहां पर है उसको यह मिल रहा है सही speed क्या है इंटरनेट के speed क्या है और जो बात कर रहा है उसका मतलब कॉल लग रहा है कि नहीं लगा तो हम लोग क्या करते हैं जो डीटी इंजिनियर रहेगा वह यहां से अपना डिवाइस स्टार्ट करेंगे साइट के बगल से और यह करते जाए करते जाएगा यहां पर जोहां भी होगा रास्ता इसे देखते आएगा क्योंकि रास्ते के साइड में ही रहते हैं अपना वह पूलेशन तो मालो कि यहां पर यह रास्ता है हमने अपना डिवाइस स्टार्ट किया और चलते गया चलते चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए यहां तक आया माल लो सपोस्थ और इसका जो लॉग फाइल बना वो मैं जब अपलोड करूंगा तो अपने आप जो हमारा जो जीयो का वो रहता है अनलाइजर को हो या जो भी बोलो जो चेक करता है कि इसकी रेंज क्या होनी चाहि इसलिए हम लोग डीटी का यूज करवा के डीटी और उस साइट के बारे में बता कर लगाते हैं कि यह साइट चल रहा है सही है हमारे लिए बेनिफिसियल है तिलिकम के लिए कि नहीं है कि वैसे ही लगा के चला गया कोई तो दोस्तों अब डीटी ड्राइब टेस्ट करने क जो सिंपल तरीकह हम बताने जा रहे हो नेक्ट वीडियो में बता देंगे अपने नेक्ट विडियो जरो करें और लाइक करें सबसे ज़्यादर सबसे ज़़यालर करना देफिए सबसों जरूरी जो चीज है क्योंकि जब तक सबस्क्राइब नहीं करेंगे तब तक भीवर नहीं पढ़ेगा तो सही नहीं रहेगा धन्यवाद